विद्यार्थी मित्रो लेक्चर चार मा आपनू हार्दिक स्वागत छे लेक्चर त्रण मा आपने प्रक्रण एक ना स्वादेना दाखला एक पोईंट तेर थी एक पोईंट सोड जोया अवे दाखला नंबर एक पोईंट सतर रकम एक ब्लेक बोक्ष नी सपाटी आगलना विद्यूत क्षेत्रनी कालजी पूर्वकनी मापनी दर्शावे छे बोक्ष नी सपाटी माथी बारनी तरपनो कूल फ्लक्स आट गुणिया दस नी त्रण काथ न्यूटन इन्टू मिटर नो स्क्वेर प्रती कूलम छे तो दाखला नंबर ए पार केटलो अशे एलो बोक्ष नी अंदर नो कूल विद्यूत पार स्वतवानो थाई छे गाउस ना नियम प्रमाणे विद्यूत प्लक्स नू सुत्र छे क्या 5 बराबर Q ना छेद मा एपसिलोन जीरो चिया 5 ते विद्यूत प्लक्स छे Q कूल विद्यूत पार छे अन्ने एपसिलोन जीरो सुनिया आउकास नी पर्मिटिवीटी छे तो अवे आपड़े कुल विद्युद फार स्वोधवानों शे तेने करता बनावीशू तो आप बनेनों चोकडि गुणा कर थे जाशे एटले के 5 गुणिया एपसिलोन 0 5 नी वेलिव आपने रकम मापी दिदेली जे 8 गुणिया 10 नी 3 गात सुनी आवकास नी पर्मिटिवीटी एपसिलोन 0 8.854 गुणिया 10 नी माइनस बार गात 8 गुणिया 8.85 एटले के सित्यर पॉइंट 8 10-3 गात गुणिया 10-12 गात एटले के 10-9 गात 10-9 गात कुलम एटले 1 नेनो कुलम थाई तेथी आपने जवाब सित्यर पॉइंट 8 नेनो कुलम पन लखी सके जो 3 पॉइंट आपने जमनी बाजु खसेडी लए तो जवाब मां 10-6 गात कुलम आवसे लेके 10 नी मैने 6 घात कुलम एटले 1 माइक्रो कुलम एटले लेके 0.07 माइक्रो कुलम पन जबाब रह जो बोक्स नी सपाटी माथी बाहर नी तरफ नु कुलम फ्लक्स सुन्य होत तो तमे यो निसकर्ष तारवी सक्या होत क्या बोक्स माँ कोई विद्यूत पार नथी आउ होई तो क्याम अथवा न होई तो पण क्याम जो वोक्ष नी अंदर धन विद्यूत पार अने रूण विद्यूत पार बनने सर्खा प्रमाण मा होई तोज विद्यूत फ्लक्स सुनिया थाई अने बार नी तरपनू विद्यूत फ्लक्स होई तो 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 आपड़े गा सरवाडो एड़ले के छूल विद्युत भार सुन्य छे गाउस्ना नियंप्रमाणे पण जोय सकाई छे के जो बार नितर पाउतु विद्युत फ्लक्स सुन्य होे तो तेनों दुद भार पण सुन्य जे थाई आनिस करचे छे कि बोक्स मा धन विद्युद फार के रोण विद्युद फार होई छे के परन्तु तेनो कूल विद्युद फार सुन्य थाई आकरूती मा दर्शाव्या मुझब 10 सेंटिमीटर बाजु वाला एक चोरस ना केंद्र थी बराबर उपर 5 सेंटिमीटर अंतरे प्लस 10 मायक्रोकुलम बिद्युद विद्युद फार रहे लोँ छे चोरस माथी विद्युद फ्रक्ष नू मुल्य केटलू हसे सुचन चोरस ने 10 सेंटिमीटर नी धार वाला गहन नी एक बाजु तरीके विचारो तो सुचन प्रमाणे आजे चोरस चे एक समगहन नी बाजु छे तेव विचार वालों चे तो समगहन ने 6 बाजु होई एक, बे, त्रण, चार, एक आकलनी बाजु अने एक पाचलनी बाजु तो आ चोरस नू केंद्र छे त्यां थी बराबर उपर 5 सेंटिमीटर दूर एक धन विद्युद फार रहेलों चे अने आपने जानिये चे के जो धन विद्युद फार होई तो विद्युद ख्षेत्र नी दिशा धन विद्युद फार माथी बाहर नी तरफ निकलती दिशामा बधी बाजु असे आ बाजू, आ बाजू, आ उपर, आ बाजू, आ बाजू पन, अने आ बाजू पन तो आ धन विद्यूत फार नाली थे अपने गोशना नियमनों उप्योग करी अने अपने विध्यूत फ्लक्स पेलाट कुल आखा गहन नुँ कुल विध्यूत फ्लक्स अपने सुती सु तो गोस्ना नियम नो उप्योप करी विद्यूत फ्लक्स फाई बराबर कुल विद्यूत फार छेद मा सुनी आउकास नी पर्मिटिविटी कुल विद्यूत फार 10 मायक्रो कुलम आपी दिदेलो छे तेने आपने कुलम मा फेर वीशू तो 10 गुणिया 10 नी मायनस 6 खाथ छेद मा सुनी आउकास नी पर्मिटिविटी 8.85 गुणिया 10 नी मायनस 12 खाथ 10 भागिया 8.85 एटले के 1.13 10 नी मायनस 6 खाथ छेद मा 10 नी मायनस 12 खाथ मायनस 12 खाथ आंसमा जास एटले प्लस बार खाथ माइनस 6 प्लस 12 प्लस 6 एटले के 1.13 गुणिया दसनी 6 गात आ आखा घननु तिक्षेतरा आवियू परन्तु आपने तो आ चोरस माथी पसार थतू विद्यूत प्रक्षनू मुल्या केटलू हसे तेज वद्वानू छे तो खाली फक्त एक चोरस माथी पसार थतू आपने विद्यूत प्लक्ष मले एक पोईंट तेर गुणिया दसनी 6 गात भागिया छ एक पोईंट तेर भागिया छे एटले के 0.99 दसनी 6 गात एक पोईंट आपने डाबी बजू खसेडे शू एक पोईंट 9 गुणिया दसनी 5 गात न्यूटन इन्टू मिटर नो स्क्वेर प्रतिकूलम आ विद्यूत प्लक्ष पक्त एक चोरस माथी ज पसार थाई छे नमबर एक पोईंट ओगनिज 9 सेंटेमीटर धार वाड़ा एक घनाकार गोश्चन सपाटी ना केंदर पर बे माईकरो कूलम विद्यूत पार रहेलो छे आ सपाटी माथी कुल विद्यूत फ्लक्स केटलो होचे आ एक घना कार छे एटले के एक समगन छे के जहनी धार 9 सेंटेमिटर नी छे अने तेना बराबर केंद्र पर धन विद्यूत पार रहेलो छे तो दाखा नमबर 1.8 प्रमाने जो धन विद्यूत पार होए तो विद्यूत प्षेत्र बाहर नी तरब बदीच दिशा महाँ से तो यह लिते अहां केंद्र पर जे धन विद्यूत पार रहेलो छे तेना लिते आपड़ विद्यूत प्लक्स आखा समगन नू स्वतवानू थाए छे तो गोस नो नियम फाई इज इक्वल टू कूल विद्यूत पार छेद में एपसेलोन जीरो एपसेलोन जीरो एटले के सुनिया आवकास नी पर्मीटिवीटी क्यू ब्या माईक्रो कूलम छे तेना आपड़ कूलममा फेर विछ उ एटले के ब्या गुणिया दसनी-6 खात चेद मार आट पॉयंट पांच चाशी गुणिया दसनी-12 खात ब्ये फागिया आट पॉयंट पांच चासी एटले के 0.226 दसनी-12 खात अंसमा जासे अटले प्लस बार खात लेके गुणिया दस नी छ खात पोईंट आपने पोईंट 26 गुणिया दस नी पाँच खात न्यूटन इन्टू मिटर नो स्क्वेर प्रती कुलम नमबर एक पोईंट 20 10 सेंटिमीटर त्रीजिया धरावती गोडाकार गोश्यन सपाटी ना केंद्र पर मुकेला बिंदूवत विद्युद भान्नेली थे ते सपाटी माथी माइनस एक गुणिया दस नी त्रण काथ न्यूटन इन्टू मिटर नो स्क्वेर प्रती कुलम नो फ्लक्स पसार थाए छे तो दागला नमबर ए जो गोश्यन सपाटी नी त्रीजिया बमनी करवामा आवी होत तो सपाटी माथी केटलू फ्लक्स पसार थाथ तू होत हवे गोश्यन सपाटी कमे तेटली होई ते नी त्रीजिया बमनी करवामा आवे के अडधी करवामा आवे ते माथी पसार थाथाथू फ्लक्स ए फक्त विद्युद भार पर आधार राके छे नहीं के तेना परिमान एटले के साइज पर लेके गोश्यन सपाटी नी त्रीजिया जो बमनी करवामा आवे तो पन जेतलू पेला फ्लक्स पसार थाई छे तेतलू ज फ्लक्स पसार थाई तो अपने यह लखी सके यह गोश्यन सपाटीना परीमान एतले कि शाइज पर विद्यूत फलक्स आधा राक्तू न थी विद्यूत फलक्स पकत विद्यूत भार पर आधा राके छे तेथी विद्यूत फलक्सनू मुल्य बदला से निए तेथी त्रीज्या बम्णी करवामा आवे तो पण विद्यूत फ्लक्स माइनस एक पॉइंट जीरो गुणिया दस नी तरण घाथ न्यूटन इन्टू मिटर नो स्क्वेर प्रती कुलंबज रहे से दाखला नमबर बी बिन्दूवत विद्यूत फ्लक्स आपी दिदू छे दाखला मा अवे बिन्दूवत विद्यूत फ्लक्स रून छे एटले के समझीलेवानू थाई छे के विद्यूत फ्लक्स रून छे तो गोस ना नियम नो आपड़ उप्योग करी सु अने गोस ना नियम नो उप्योग करी ने आपड़ विद्युद भार नू मुल्य सोथी सु गोशना नियम प्रमाणे 5 बराबर Q ना छेदम एपसिलो न जीरो 5 विध्युद फ्लक्स और कुल विध्युद फार सुनी आउकास नी परमिटिविटी अपने कुल विध्युद फार सुधवानो थाही छे ले 5 गुणी एपसिलो जीरो 5 नू मुली आपी दिदेलू छे-1 गुणी आद दस नी त्रण खात सुनी आउकास नी परमिटिविटी 8.8 चो चो पन गुणी आद दस नी माइनस बार खात तेथी आब नेनो गुणाकार करीशू rous एड गुणी आट पॉईञेटबस दस नि त्रण खात गुणी आद दस नी माइनस बार खात तेथी आपने नेनो गुणाकार करीश सक्व कहां ठीक Fit विद्यूत पर थासे